Traditional council of Khampas is known as Sujum Chungi, बिल्कुल सही है ये जो नोवा हेड करता है, traditional council of Khampas. Second, common term for widow remarriage used by Pangwals is Dogri. Dogri जो है वो विडो रिमैरिज नहीं है, डोगरी होता है, डोगरी टर्म हम यूज करते हैं मैरिज बाय एक्सचेंज के लिए। जो विडो रिमैरिज के लिए टर्म यूज होती है उसका नाम होता है टोपी लाना, राइट। थर्ड, तो सेकंड वाली जो अपनी स्टेटमेंट है वो बिल्कुल गलत है। थर्ड है Bushahr state was also known as Mau और मोन, ये बिल्कुल सही है आपका। Fourth, according to Bhagwant Purana Kinnar trace their origin from shadow of Brahma, तो ये भी हमारा बिल्कुल सही है, किन्नर वाले ट्राइब में हमने इसको पढ़ा था। तो हमारी, हमारा जो आंसर हो गया वो कौन सा हो गया, करेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन सी हो गई आपकी, वन, थ्री और फोर, यानी कि ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर है। तो देखिए अगर मॉडर्न ट्राइब्स को अच्छे से पढ़ा है, डिटेल में भी पूछी जाती हैं चीज़ें, ओरिजिन से यहाँ पर पूछी गई हुई हैं चीज़ें। तो पढ़ने के साथ साथ आप लोगों को ये भी पता चलता रहना चाहिए कि एग्जाम में क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछे किस तरह से जाते हैं, तभी तो आप लोग सही से प्रिपरेशन कर पाओगे। तो इसीलिए आज ये प्रीवियस ईयर के पेपर्स को आज हम डिस्कस करेंगे। तो अगला हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पे कुछ एक स्टेटमेंट दे रखी है, इसमें से आपने करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। Dhauladhar range branches off from great Himalayan range near Badrinath. जो धौलाधार रेंज है वो ग्रेट हिमालयन रेंज से ब्रांचेस होती, मतलब निकलती है कहाँ से, बद्रीनाथ से। तो ये वाली स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड आ गया, Pir Panjal range separates the drainage of river Spiti from that of river Beas. तो ये वाली स्टेटमेंट हमारी यहाँ पे थोड़ी सी गलत हो गई, बिकॉज यहाँ पे जो है वो रिवर ब्यास नहीं आएगा, यहाँ पर हमारा आएगा रिवर रावी, राइट। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा रिवर रावी। थर्ड आ गया, Zanskar range is eastern most range which separates Spiti and Kashmir from Tibet. Zanskar range हमारी यस ईस्टर्न मोस्ट रेंज है और वो स्पीति और, स्पीति और कश्मीर को तिब्बत से सेपरेट करती है, ठीक। फोर्थ आ गया, गुमरंग और Sholarang pass connect the basin of river Chandrabhaga with its basin in Tibet. तो ये हमारा जो है यहाँ पर गलत आ गया, बिकॉज यहाँ पर जो होगी रिवर चंद्रभागा नहीं होगी, बल्कि यहाँ पर आपकी आ जाएगी रिवर सतलुज, ठीक। तो आपका जो आंसर है यहाँ पर वो क्या बन जाता है, वो आंसर बी है आपका, one and three are correct, answer B. Next question, next आ गया अपना, यहाँ पे कुछ एक स्टेटमेंट दे रखी है, इसमें से आपने करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहली स्टेटमेंट है, जी ए ग्रैडसन ने कहा है Kahluri is an offshoot of rude Punjabi. ये बिल्कुल सही है, इन्होंने ये स्टेटमेंट दी थी पहाड़ी के बारे में, कहलूरी के बारे में, कि ये पंजाबी की ही एक ऑफशूट है।
सेकंड आ गया Kinnauri Jangram mixture is the dialect used in Rakcham and Chitkul villages of Sangla tehsil. तो ये डायलेक्ट है जो रक्चम और चितकुल, सांगला तहसील के रक्चम और चितकुल गांव में यूज होती है, किन्नौरी जंगरम, ये भी सही है। थर्ड आ गया dialect spoken in Rampur Bushahr, Kumarsain, Kotgarh region और नियर बाई पार्ट्स में जो बोली जाती है सतलुज वैली के, उसको हम कोची कहते हैं, ये भी सही है, ठीक है। फोर्थ, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने कहा है कि पहाड़ी लैंग्वेज जो है वो दर्दी और पिश्ची इनमें से ओरिजिनेट हुई है। तो पहाड़ी लैंग्वेज ओरिजिनेट हुई है दर्दी और पिश्ची में से, ये एक स्टेटमेंट तो दी गई थी, लेकिन डॉक्टर भोलानाथ तिवारी द्वारा नहीं दी गई थी, ये स्टेटमेंट आपकी दी थी जी ए ग्रैडसन के द्वारा, राइट। जी ए ग्रैडसन जो है इन्होंने ये वाली स्टेटमेंट दी थी कि ये जो पहाड़ी है हमारी वो दर्दी और पिश्ची से निकली हुई है। तो करेक्ट स्टेटमेंट अगर आपने पूछी है तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपने यहाँ पर देखनी है। सबसे पहले Khunds are the martial people of Kangra. Kangra के जो मार्शियल पीपल हैं उनको हम अपन खुंड्स कहते हैं, तो ये आपका गलत है, यहाँ पर गलत स्टेटमेंट आ गई है, बिकॉज यहाँ पर ये कांगड़ा के लोगों को हम नहीं कहते हैं, ये चंबा के जो मार्शल लोग हैं उनको खुंड्स कहा जाता है। Second, most popular dance of Kinnaur is Kayang. Kayang जो है किन्नौर का डांस है, मोस्ट पॉपुलर है, सही बात है, स्नेक लाइक मूवमेंट्स होती है इस तरह के डांस में। Bura is a famous group dance of Mandi. तो जो बुरा है वो मंडी का ग्रुप डांस नहीं है, बल्कि ये है आपका सिरमौर का ग्रुप डांस, ठीक है। तो ये वाली स्टेटमेंट हमारी गलत हो गई। Buddhist people of Lahaul and Spiti and Kinnaur perform mask dances, yes ये सही है आपका। मास्क डांस के लिए एक पर्टिकुलर टर्म यूज होती है, वो क्या है आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताना। मास्क डांस जो बुद्धिस्ट लोग परफॉर्म करते हैं, तो ये फोर्थ भी आपकी सही आ गई, सेकंड भी सही आ गई। तो यहाँ पे पूछा क्या है आपसे, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट आ गई one and three, one and three are incorrect, option A is correct answer. Next question आ गया आपका जल जीवन मिशन, इकोनॉमिक सर्वे से आया हुआ है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट, तो क्या बोला हुआ है इन्होंने यहाँ पर, जल जीवन मिशन के बारे में क्या यहाँ पर करेक्ट नहीं है। हिमाचल प्रदेश में ये कहा गया है कि जून 2022 तक प्रत्येक परिवार को कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन प्रदान करने में ग्राम में प्रत्येक ग्रामीण परिवार को शामिल करने का लक्ष्य है। सही है, ये functional house hold tap connection देने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है हमारी सत्रह सौ सत्रह पॉइंट अट्ठाईस लाख हाउस होल्ड में से जो पंद्रह पॉइंट एट जीरो लाख है उनको ये functional house hold tap connection दिया गया है दिसंबर 2021 तक, ये भी सही है। हिमाचल में जो इक्यानवे परसेंट परिवार है उनको घरेलू कनेक्शन दिया गया है, जबकि जो नेशनल एवरेज है वो 45.50 है, ये भी सही है। Himachal Pradesh places at eighth position in the country for providing F H T C यानी फंक्शनल हाउस होल्ड टैप कनेक्शन। ये सारी स्टेटमेंट सही है। पता नहीं ऐसे क्यों होता है, जो ऐसे बहुत लंबा सा पैराग्राफिक दे रखा होता है उसकी मैक्सिमम स्टेटमेंट सही ही होती हैं, पर ऐसा तुक्का लगा के चलना नहीं है, गलत भी हो सकता है ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे इनकरेक्ट पूछा है, इसमें इनकरेक्ट कोई भी नहीं, ये सारे के सारे आपके यहाँ पर सही है बिल्कुल, ठीक है। तो उपयुक्त में से कोई भी आपका इनकरेक्ट नहीं है। Next question, select the correct statement from the following. Correct statement, Supreme Court of India ने अलाउ किया है state for silviculture green felling of three species on experimental basis. तो यहाँ पर जो है आपकी पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जो एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर तीन प्रजातियों की सिल्वीकल्चर, अ, हरी कटाई की अनुमति दे दी है। Second, forest in HP covers 37,947 kilometre of geographical area, ये भी सही है। यहाँ पर ये बढ़ भी गया है वैसे थोड़ा सा आपका ना, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे में इतना ही दे रखा था ये। In Himachal Pradesh presently 30% of total geographical areas, uh, support forest cover. 30% total geographical area support करता है कि आपका फॉरेस्ट कवर को, तो 30% नहीं करता है ये अभी तक, ये आपका करता है 28.60%, ठीक है। Aim of the forest department is to enhance the forest cover in to 35% of its geographical area by 2030। तो ये भी यहाँ पे थोड़ा सा गलत है, 2030 तक तो है लेकिन 35% नहीं है बल्कि 30% है, ठीक। तो सही क्या हो गया आपका, कौन कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही होगी? Only 1 and 2 statement are correct. Next question matching का आ गया आपका, ये आपका टोटल टोटल इकोनॉमिक सर्वे से उठाया गया क्वेश्चन था। इकोनॉमिक सर्वे में जो चैप्टर था वहां पर पूरा का पूरा ये डेटा आप लोगों को एक दो लाइंस में दे रखा था, ठीक है। तो हिमाचल जीके को अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो, अ, बुक पढ़ने के साथ साथ इकोनॉमिक सर्वे को कभी इग्नोर ना करें। लेकिन ये इकोनॉमिक सर्वे का ज़्यादा ट्रेंड भी 2-3 साल से ही चल रहा है, आपको पता भी नहीं चलेगा कब वो टोटल कट वहाँ से कर लेंगे। जैसे अभी उठाकर डाल रहे हैं 7-8 क्वेश्चंस, टोटल कट भी कभी कर लेंगे तो पता ही नहीं चलेगा। खैर इसमें करंट भी आ जाता है तो तभी बोलते हैं current economic survey, current GK economic survey plus book, ये साथ लेके चलना पड़ेगा। तो total geographical area of Himachal कितना है आपका, 55,673 स्क्वायर किलोमीटर, ये बिल्कुल सही है आपका। Total area of operational holdings, total area of operational holdings है आपका 9.44 लाख हेक्टेयर। सेकंड आ गया area operated by number of farmers, area operated by number of farmers कितना है 9.97 लैक्स। एवरेज होल्डिंग साइज कितना है 0.95, अ, हेक्टेयर, ठीक है। तो इसका सही आंसर आ गया आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Which of following statement is not correct? कौन सी स्टेटमेंट है जो यहाँ पर आपकी करेक्ट नहीं है? तो सबसे food in 2021 in Himachal was 15.28 lakh metric tons, तो ये आपकी बिल्कुल सही है, डेटा बेस्ड है ये, डेटा बेस्ड क्वेश्चंस आए हुए थे, fact based. Production of potato in the year was 1.97 lakh metric ton, ये भी सही है। वेजिटेबल की प्रोडक्शन कितनी थी? 18.61 लाख मीट्रिक टन्स, तो यहाँ पर थोड़ा सा ये गलत है, 18.67, 18.67 लाख मीट्रिक टन था, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाती है। Food grain production in Himachal Pradesh जो 2020-21 में था वो था 16.35 लाख मीट्रिक टन्स, ये आपका यहाँ पर सही है, ठीक है। तो गलत स्टेटमेंट आ गई आपकी A three only. Next question, which of the following statements about tea production in Himachal Pradesh is correct? Tea production के बारे में आपकी कौन सी स्टेटमेंट है जो बिल्कुल करेक्ट है आपकी? तो यहाँ पर आपकी स्टेटमेंट है पहली देख लो, there are 5900 tea growers in the state, सही है। Total area under tea cultivation is 2500 hectare, तो टोटल जो एरिया है टी हेक्टेयर में वो कितना है? वो है आपका 2310.71। प्रीवियस ईयर के पेपर जिसने सॉल्व किए होंगे उसको ये आसानी से आ गया होगा, बहुत बार पूछा गया है ये प्रीवियस ईयर में, मतलब अभी तो ये स्टेटमेंट में दे रखा है यहाँ पर, वैसे प्रीवियस ईयर में ये फैक्ट पूछा जाता है, चाहे वो HPSSC के पेपर्स हो, कि जो टोटल एरिया है टी कल्टिवेशन में हिमाचल प्रदेश में वो कितना है, ठीक है। तो 2310.71 हेक्टेयर जो है टोटल एरिया है। नेक्स्ट 2021 में हो सकता है, अभी देखो करंट के साथ भी इसको मर्ज कर सकते हैं। कांगड़ा टी बहुत न्यूज़ में रहा है इस साल, उसको यूरोपियन जीआई टैग मिला है इस साल। कांगड़ा टी की प्रोडक्शन के ऊपर बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा था। न्यूज़, न्यूज़पेपर में कितनी बार आर्टिकल आया हुआ है कि इसको, इसकी जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने की ज़रूरत है, इसकी तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है। तो वो सारी चीज़ों के कोई एक आधा फैक्ट भी आपको स्टेटमेंट में डाल सकते हैं, तो न्यूज़ की तरफ भी आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है। 2020-21 में टी प्रोडक्शन कितनी थी? 11.45 लाख किलोमीटर, किलो, किलोग्राम्स थी, ये भी आपका बिल्कुल सही है। स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स जो हैं उनको 50% सब्सिडी दी जाती है एग्रीकल्चरल इनपुट के लिए, तो ये भी सही है आपका। तो गलत कौन सा हो गया आपका? 2 only. Select the incorrect statement from the following. Incorrect statement को आपने सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपकी जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, सबसे पहले आप लोग देख लो कि क्या क्या आप लोगों को दे रखा है। हिमाचल प्रदेश जो है उसको सेकंड टॉप परफॉर्मर मिला है human resource development public infrastructure among hill states during 2020-21। तो ये जो स्टेटमेंट है आपकी यहाँ पर ये थोड़ी सी गलत है, बिकॉज क्यों गलत है?
एक मिनट, हाँ, तो ये जो आपकी स्टेटमेंट है यहाँ पर थोड़ी सी गलत है, बिकॉज यहाँ पर जो हिमाचल प्रदेश को, अ, हिमाचल प्रदेश टॉप परफॉर्मर रहा है वो social welfare development public infrastructure utility में रहा है, इसमें एचआरडी आपका नहीं आएगा, ठीक है, तो ये गलत हो गई। सेकंड, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट को रैंक वन मिला है डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स में, तो डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स में इस समय ट्वेंटी ट्वेंटी में हमीरपुर को मिला था, बिलासपुर को नहीं मिला था, तो ये भी गलत है आपकी। शिमला रैंक, अ, शिमला ने फिफ्थ रैंक लिया था गुड गवर्नेंस इंडेक्स में, तो ये भी आपका बिल्कुल सही है। हमीरपुर ने अपनी पोजीशन को इम्प्रूव किया था ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी इंडेक्स में, ये भी आपका बिल्कुल सही है। तो दो स्टेटमेंट पहली वाली आपकी गलत है, तो first and two are incorrect, one and two are incorrect here, ठीक है। Next question, select the correct combinations, uh, statements about banking. Banking वाले चैप्टर से डायरेक्ट दिया गया था। दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग जो एवरेज पॉपुलेशन है पर ब्रांच वो आपकी चार हज़ार उनसठ है, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे डिजिट का हेराफेरी कर दी है, तीन हज़ार उनसठ है। State has a network of, state has a network of, state has a network of four thousand four hundred twenty two bank branches, तो ये थोड़ा सा यहाँ सारे ऐसे हिला डुला के कर दिए हैं गलत, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका two thousand two hundred forty four. Shimla is only urban, uh, centre in state classified by RBI, ये भी सही है। PNB has largest network of five thirty branches in Himachal Pradesh, तो फाइव थर्टी ब्रांचेस का नहीं है ये, एक्चुअली यहाँ पे थ्री फिफ्टी का है, ज़्यादा मेहनत नहीं करी हुई है इन्होंने, डिजिट को यहाँ वहाँ किया हुआ है बस। तो जो, अ, करेक्ट स्टेटमेंट आ गई है वो आ गई आपकी वन टू और फोर, ठीक है, वन टू फोर है, और इनकरेक्ट स्टेटमेंट आ गई आपकी थर्ड, सॉरी करेक्ट स्टेटमेंट आ गई आपकी थर्ड और इनकरेक्ट आ गई आपकी वन टू और फोर, ठीक है। तो third only is the correct. ये करेक्ट और इनकरेक्ट का ना पेपर में जरूर ध्यान रखना, बिकॉज कई बार आप सही आंसर जानते भी हो लेकिन इस करेक्ट और इनकरेक्ट के चक्कर में क्वेश्चन ही गलत हो जाता है, मार्किंग गलत हो जाती है आंसर की। Next question, which of following is not the main objective of Rashtriya Krishi Vikas Yojana? Rashtriya Krishi Vikas Yojana remunerative approaches for agriculture and allied sector reservation, इसके जो, अ, मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या-क्या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके जितने भी आपके ऑब्जेक्टिव दे रखे हैं वो आपके बिल्कुल सही है, ठीक है। जैसे कि, uh, strengthen farmers effort through creation of required pre and post harvest agri infrastructure that increases access to quality in food storage, market facilities and enabling farmer to make informed choices. ये सारे ही यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो मेन ऑब्जेक्टिव ये सारे के सारे हैं इसके स्कीम के, और कोई भी ऐसा ऑब्जेक्टिव नहीं है जो इसका नहीं है। तो यहाँ पे नन ऑफ द अबव आ जाएगा बिकॉज इन्होंने पूछा है कि which is not the main objective. Next question, Match list one and two with regard to plan outlays and select the correct answer from the following. ठीक है, तो यहाँ पर भी आप लोगों को मैचिंग करनी है। सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारा
Agriculture and allied services.
इसके लिए कितना करोड़ का है ये एग्रीकल्चर और अलाइड सर्विसेज के लिए, ये है आपका 929.31 करोड़। सेकंड आ गया आपका एनर्जी, तो एनर्जी के लिए है 903.57 करोड़। थर्ड आ गया आपका, थर्ड आ गया आपका ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट के लिए है आपका 2724.32 करोड़। सोशल सर्विसेज आ गया, सोशल सर्विसेज के लिए आपका है यहाँ पर three thousand twenty two hundred twenty one point four nine crore. ठीक है, अब मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रा बता देना कि इस साल का जो बजट है उसमें हेल्थ सेक्टर के लिए कितना बजट दिया गया है। इस साल का जो बजट है उसमें हेल्थ सेक्टर के लिए कितना बजट दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, यहाँ पर आपको कुछ एक स्टेटमेंट दे रखी है, आपने उसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। सेंट एंड्रयू का जो चर्च है चंबा में, उसमें स्कॉटिश आर्किटेक्चर की इन्फ्लुएंस है, सही है। Architecture of Manimahesh Lakshmana Devi is Indo Aryan Nagar style, शिखर, शिखर स्टाइल का है। ये आपका यहाँ पर गलत है। जो आर्किटेक्चर है मणिमहेश लक्ष्मणा, लक्षणा देवी टेम्पल का, वो गुप्ता इरा का आर्किटेक्चर है और इसका आर्ट वर्क वुड में है। ठीक है, Champavati temple in Chamba is built in Greco Buddhist art of Gandhara, ये भी आपका यहाँ पर गलत है। Brass idol of goddess at Chhatrari Shakti Devi temple in Chamba district is of Kashmiri style, ये आपका सही है। तो कौन कौन सी स्टेटमेंट सही होगी? वन आर फोर डिस्ट्रिक्ट प्रोफाइल में से, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट प्रोफाइल जो चैप्टर है, एक दो वन और फोर जो है आपका यहाँ पर सही है। पूछा क्या है? इनकरेक्ट पूछा है, तो one two and three are incorrect. Next question, choose the incorrect answer. Incorrect answer को आपको यहाँ पर चूज करना है। तो incorrect answer, abode of goddess Mathi is Chitkul, ये सही है आपका। A living geographical museum is in Lingti, is Lingti valley, ये भी आपका सही है। Chask Bhatori is highest village of Lahaul valley, ये आपका गलत है यहाँ पर। चस्क भटौरी जो विलेज है वो आपका चंबा का हाईएस्ट है, लाहौल स्पीति का नहीं है। Highest peak of Kinnaur Kailash is Jorkandan, ये आपकी सही है यहाँ पर। तो थर्ड आपका ओनली इनकरेक्ट है, आपको इनकरेक्ट को ही चूज करना था, तो third only is incorrect answer over here. Select the correct statement from the following. Correct statement को आपने यहाँ पे चूज करना है। Mahmud of Ghazni made a raid on Nagarkot हजार, एक हजार आठ नौ में इसने रेड किया था, ये आपका सही है। Hiuen Tsang stayed for some time at Sirmaur with monk Jaya Guptam. Hiuen Tsang जो है आपका यहाँ पर रुका था जया गुप्तम के साथ, तो ये भी आपका बिल्कुल सही है। Prince Nasiruddin ascended the throne of Kangra under the name of Mohammad Tughlaq, ये भी आपका बिल्कुल सही है। Nagarkot remained under the possession of Timur Lang till 1043, ये आपका गलत है। उस समय ये महमूद गजनबी की, अ, पोजेशन में रहा था, तिमूर की पोजेशन में नहीं रहा था। तो आपका यहाँ पे सही आंसर क्या आ जाता है? करेक्ट स्टेटमेंट आ गई आपकी 1, 2 एंड 3, फोर्थ इज रॉन्ग, सी आ गया सही answer. Which of following statements are not correct? कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी, अ, करेक्ट नहीं है? Battle of Nadaun was fought by Raja Bhimchand of Kilur and Mughal, बिल्कुल सही है। Battle of Dhalog Raja Janardan of Chamba was defeated, ये भी बिल्कुल सही है। Raja of Indore Harichand was killed by Guru Gobind Singh in battle of Bhangani, Bhangani. कब हुआ था ये बैटल? मैंने थोड़ा सा ये, उम, कम्युनिटी पोस्ट डाली थी, वहाँ पे इसकी मैंने ईयर थोड़ी सी गलत डाल दी थी वहाँ पे। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि ये जो, अ, बैटल ऑफ भंगानी है ये कब हुआ था। Gurkhas defeated the Kangra forces at Mahal Moria in 1806, ये भी हमारा बिल्कुल सही है। तो ऑल आर करेक्ट, इनकरेक्ट इसमें कोई भी नहीं है, तो नन ऑफ दिस इज।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर आ जाता है, Khoksar is located on the ancient on the old trade route from West Asia, ये सही है हमारा। सेकंड, औदम्बरा के जो कॉइन है वो ये बताते हैं कि लॉर्ड विष्णु के वर्शिपर थे ये, ये हमारा यहाँ पर गलत है, ये लॉर्ड शिवा के वर्शिपर थे, लॉर्ड विष्णु के नहीं थे। महाभारत में ये कहा गया है कि औदम्बरा जो है वो सेज व्यास का नाम था, ये भी आपका यहाँ पे गलत है। औदम्बरा क्या है? औदम्बरास जो थे वो मोस्ट प्रोमिनेंट एंशिएंट ट्राइब्स थे हिमाचल प्रदेश।
तो पठानकोट और ज्वालामुखी के बीच में रहते थे, ठीक है। Next question, tribal republics of Himachal Pradesh were Sangha Janapada. तो ये जो हमारे यहाँ पर स्टेटमेंट है ये आपकी करेक्ट है, फोर्थ।
तो पहली स्टेटमेंट करेक्ट, करेक्ट है आपकी और फोर्थ वाली स्टेटमेंट करेक्ट है, 1 एंड 4 आर करेक्ट है।
सेकंड और थर्ड आपकी यहाँ पर गलत है। Next question, Kullu remained part of Punjab state till thirty first October nineteen hundred ninety sixty six, सही है ये आपका। सबसे पहला आपने देखा था, अ, हिमाचल का किस किस तरह से बना था, तो उससे ये आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। Kullu was sub division of Kangra district since 1846, ये भी सही है। Alexander Cunningham and A T Bannan were first European to visit Kullu in 1820, तो ये गलत है आपका, बिकॉज ये बहुत बार और बहुत सारे पेपर्स में पूछा भी जाता है कि सबसे पहले कौन आया था, तो मूरक्राफ्ट आए थे 1820 में। Idol of Raghunath ji was brought by, um, brought to from Ayodhya to Kullu during reign of Raja Jagat Singh, तो ये भी आपका सही है यहाँ पे। ओनली थर्ड आपकी इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे आ गई, ठीक है, ओनली थर्ड। से 2019-20 के बजट अनुमान के अनुसार कुल खर्च का कितना प्रतिशत वेतन, पेंशन, ब्याज भुगतान और सब्सिडी पर हिमाचल प्रदेश में खर्च होता है? तो इसका सही आंसर है 59%। 59% जो है टोटल एक्सपेंडिचर का सैलरी, पेंशन, इंटरेस्ट पेमेंट्स और सब्सिडीज में खर्च होता है हिमाचल प्रदेश में।
मियाँ जवाहर सिंह, श्री बद्रीनाथ, श्री ज्वाला सिंह, ये लोग किस रेवोल्यूशनरी मूवमेंट के लीडर्स थे? हिमाचल प्रदेश के किस रेवोल्यूशनरी मूवमेंट के लीडर थे? तो ये लोग गद्दर पार्टी के लीडर थे। याद रखना, मियाँ जवाहर सिंह, श्री बद्रीनाथ और Shri Jwala Singh. The first one day international cricket match was played between which of the following teams in HPCA Stadium Dharamshala? Himachal Pradesh cricket association stadium Dharamshala में इन दो टीमों के बीच में वन डे इंटरनेशनल खेला गया था। तो ये खेला गया था इंडिया और इंग्लैंड के बीच में। नेक्स्ट एक स्टेटमेंट के बारे में है। No scenery in my opinion present such sublime and delightful contrast. This quote by G C Barnes is for which of the following district? मेरे विचार से कोई भी प्राकृतिक दृश्य ऐसा उदात्त और रमणीय वैषम्य प्रस्तुत नहीं कर सकता है। जीसी बार्न्स ने ये किस डिस्ट्रिक्ट के बारे में कहा था? तो ये इन्होंने कहा था कांगड़ा वैली के बारे में। नेक्स्ट है match the following combination and select the correct answer. यहाँ पर कुछ एक रियासतें दी गई हैं और ये पूछा गया है कि इन रियासतों को किसने स्थापित किया था। कोटी स्टेट गुलेर रियासत के वंशजों द्वारा स्थापित, ये गलत है यहाँ पर, क्योंकि जो कोटी स्टेट्स हैं इन्हें कुटलेहड़ के डिसेंडेंट्स ने स्थापित किया था। बालसन रियासत an offshoot of ancient Sirmaur, प्राचीन सिरमौर की एक शाखा, ये बिल्कुल सही है। Dhami state founded by descendants of Prithviraj Chauhan, ये भी बिल्कुल सही है। Darkoti state founder ruler was Durga Singh, a scion of house of Jaipur Marwar. Jaipur के राजा वंशज दुर्गाचंद संस्थापक किसके राजा थे, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसमें से ऑप्शन कौन सा है हमारा, फिर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है, ओनली वन इज फॉल्स, केवल वन असत्य है, क्योंकि जिसका मैंने आपको रीजन भी बता दिया कि इसे कुटलैहड़ के डिसेंडेंट्स ने स्थापित किया था। नेक्स्ट है Mundro and Garu are known as children of hypergamous union of which of following tribes. यहाँ नीचे कुछ एक ट्राइब्स दिए गए हैं, इनमें से मुंद्रो और गारू किसके चिल्ड्रन माने जाते हैं, तो इसका सही आंसर है स्वांगलाज। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि जो स्वांगला कम्युनिटी है वो हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, कहाँ के ये ज़्यादा रहने वाले हैं स्वांगलाज। नेक्स्ट है Kunchan form of marriage in Sikkim is exactly similar to which of the following marriage system of Himachal Pradesh. Sikkim की जो कुंचन फॉर्म ऑफ मैरिज है वो हिमाचल प्रदेश के किस विवाह प्रथा के समरूप है, किसके समान है, तो इसका सही आंसर है दारोश, यानी कि दारोश का मतलब होता है मैरिज बाय कैप्चर। तो सिक्किम की एक कुंचन फॉर्म ऑफ मैरिज होती है जो इसके साथ दोनों सिमिलर है। नेक्स्ट है जाड़ जनजाति यानी जाड़ ट्राइब जो है हिमाचल प्रदेश का, वो इनमें से किस रिलीजन को फॉलो करते हैं, तो ये फॉलो करते हैं बुद्धिज्म को जाड़ जनजाति के लोग, और ये मोस्टली जाड़ जनजाति के लोग आपको मिलेंगे चंबा में, चंबा और पाम पांगी में, पांगी वाले एरियाज में ये आपको वहाँ पर सबसे ज़्यादा मिलेंगे।
नेक्स्ट भी एक स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। 2021 में बहुत ज़्यादा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस पूछे गए थे और छोटी छोटी डेट्स में माइन्यूट फर्क में फर्क में ये क्वेश्चन पूछे गए थे। अब देखिए अगला क्वेश्चन इसी तरह का है। सुल्तान महमूद गजनबी ने नगरकोट दुर्ग पर 1009 ईस्वी में आक्रमण किया था। तो ये बिल्कुल सही है, 1009 में सुल्तान महमूद गजनबी ने अटैक किया था नगरकोट फोर्ट को। सेकंड है 1339 Nagarkot expedition was led personally by Sultan Mahmud Tughlaq. Sultan Mohammad Tughlaq ने नगरकोट का एक्सपेडिशन किया तो था, लेकिन तेरह सौ उनतालीस में नहीं, तेरह सौ तेरह सौ सैंतीस में किया था। तो ये स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट हमारी सही है। थर्ड स्टेटमेंट है इन 1348 एडी राजा पूरब चंद रिकवर्ड कांगड़ा फोर्ट। 1348 में राजा पूरन चंद ने कांगड़ा दुर्ग को वापस प्राप्त किया था। तो ये भी गलत है, क्योंकि अगर राजा पूरब चंद का हम देखें तो इनका मेंशन हिस्ट्री में ट्वेल्थ सेंचुरी में पाया जाता है। तो यहाँ पर कहा गया है कि इन्होंने फोर्टीन सेंचुरी में जाकर के कांगड़ा फोर्ट को रिकवर किया, तो ये भी गलत है। After Amir Timur's return Harichand ascended the throne of Kangra in 1405 AD. ये भी बिल्कुल सही है, क्योंकि अमीर तैमूर की वापसी के बाद हरिचंद ने 1405 ईस्वी में कांगड़ा के सिंहासन पर ये बैठे थे। तो हमारा सही आंसर क्या हो गया? चौथी भी हमारी बिल्कुल सही है स्टेटमेंट, पहली और चौथी स्टेटमेंट वन एंड फोर हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा ऐसा ही है, statement based. Raja Sansar Chand died in 1825। Raja Sansar Chand 1825 में मरे थे, ये गलत है स्टेटमेंट, क्योंकि ये 1824 में मरे थे। Raja Sansar Chand of Kangra invaded the Bilaspur state in 1796। इन्होंने बिलासपुर में 1796 में आक्रमण किया था, ये बिल्कुल सही है। 1844 में सिख कमांडर जोरावर सिंह ने लाहौल स्पीति क्षेत्र को सिख राज्य में मिला दिया था, जो बिल्कुल गलत है। 24 अगस्त 1809 में Maharaja Ranjit Singh took over possession of Kangra fort. 24 अगस्त 1809 को महाराजा रंजीत सिंह ने कांगड़ा के दुर्ग पर आधिपत्य कर लिया था, उसे अपने कब्जे में ले लिया था, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो अकॉर्डिंगली हमारा जो आंसर है वो हो जाता है option number D, two and four. Next है which of the following statements are not true. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट्स भी ट्रू नहीं है? Prangla pass lies between Kinnaur and Lahaul. Manirang जो है क्या सबसे ऊंची चोटी है चंबा की? कालीचो चंबा की प्रसिद्ध झील है। छोबिया पास लद्दाख और लाहौल के बीच में स्थित है। मैं इसमें से आपको आंसर नहीं बता, मतलब आंसर तो मैं बताऊंगी, लेकिन ये नहीं बताऊंगी कि प्रांगला पास किस किस के बीच में है, मनीरंग क्या चंबा की हाईएस्ट पीक है। तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि ये सारे के सारे गलत हैं।
मैंने आपको मैंने जब माउंटेन पासेस ऑफ हिमाचल प्रदेश की वीडियो बनाई थी तो वहाँ मैंने बताया था कि कोई भी पेपर है हिमाचल प्रदेश का, पासेस में से कैसे भी क्वेश्चन पूछा ही जाता है। एक क्वेश्चन तो आपको हर एक एग्जाम में आएगा ही। और मैंने इतनी आसान स्टोरी ट्रिक से वहाँ पर ये सारे पासेस आप लोगों को बताए हुए थे। तो अब अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मेरे चैनल पर जाकर के आप उस वीडियो को देख सकते हो, माउंटेन पासेस ऑफ हिमाचल प्रदेश। जहाँ पर भी माउंटेन पासेस का जिक्र होता है मैं ये ज़रूर मेंशन करती हूँ, क्योंकि उस स्टोरी ट्रिक को सुन करके बेशक आपको शुरू में लगे कि ये कैसी है, मतलब क्या स्टोरी ट्रिक है, ये क्या अजीब से वो लिए हुए हैं, काल्पनिक से नाम लेकर के इससे रिलेट किया हुआ है, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि दो तीन बार अगर आप लोगों ने इसे कंटिन्यू सुन लिया आपको सारे के सारे माउंटेन पासेस याद हो जाएंगे। फिर अगर आपको जैसे चाबी याद आ जाएगी ना कहीं पे चाबी, तो आपको छोबिया पास पक्का याद आएगा। चाबी देख करके आपको छोबिया पास की याद ज़रूर आएगी। तो आप उस वीडियो को देख सकते हो, माउंटेन पासेस ऑफ हिमाचल प्रदेश को मेरे चैनल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है डायरेक्ट इकोनॉमिक सर्वे से। जिस भी बंदे ने इकोनॉमिक सर्वे पढ़ा था उनके लिए तो बहुत अच्छा था पिछली बार का पेपर, क्योंकि क्वेश्चंस डायरेक्ट लाइंस उठा करके डाली हुई थी इकोनॉमिक सर्वे से, कोई चेंज भी नहीं किया हुआ था, बस एक दो वर्ड्स का चेंज ऊपर नीचे किया हुआ था। Which of the following statements are not correct? Per capita income at current prices as per first revised estimates for year 1920 witnessed an increase of 6.2%. प्रति व्यक्ति आय में 6.2% की वृद्धि देखी गई। ये गलत है क्योंकि 7.9% की वृद्धि देखी गई थी। कितनी? 7.9% की। और इसके आगे वाली स्टेटमेंट पूछा गया है कि 2020-21 की अर्थव्यवस्था में दिसंबर 2020 तक माइनस सेवन पॉइंट नाइन प्रतिशत की आसपास रहने की उम्मीद थी। तो ये गलत है क्योंकि इसकी जो रहने की उम्मीद थी वो है minus six point two percent, minus six point two percent. दोनों डिजिट ही चेंज किए हैं ऊपर नीचे, यहाँ पर और यहाँ पर। थर्ड है economic growth in state will still governed by agricultural activity. ये बिल्कुल सही है क्योंकि हमारा जो आर्थिक विकास है अभी भी वो कृषि गतिविधियों यानी एग्रीकल्चर एक्टिविटियों से ही नियंत्रित है। तो इसके बाद है the smaller project in hydro electric power sector up to 2 megawatt have been reserved for the investor from Himachal Pradesh only. अगर 2 मेगावाट तक की छोटी परियोजनाएं किसी ने चलानी है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर सेक्टर में तो वो हिमाचल प्रदेश के निवेशकों के लिए ही आरक्षित की गई हैं। ये भी बिल्कुल सही है। गलत स्टेटमेंट कौन सी हो गई? स्टेटमेंट नंबर 1 और 2। तो अकॉर्डिंगली हमारा आंसर हुआ 1 और 2, क्योंकि इसमें से गलत स्टेटमेंट को हमें चूज करना है। 1 एंड 2 गलत हैं।
नेक्स्ट है which of following are not correct about social welfare programme. देखिए सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स के बारे में कौन कौन सी गलत स्टेटमेंट्स है। ई उद्यान पोर्टल, जहां किसान घर बैठे बागवानी कृषि सेवा का लाभ उठा सकते हैं, बिल्कुल सही है। विशेष महिला उत्थान योजना, तकनीकी और व्यावसायिक प्रशिक्षण के माध्यम से शारीरिक और यौन शोषण वाली महिलाओं के पुनर्वास के लिए तैयार की गई योजना, ये भी बिल्कुल सही है। मेधा प्रोत्साहन योजना, मेधावी छात्रों को कोचिंग सेंटरों पर मार्गदर्शन करने के लिए एक लाख रुपए दिए जाते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। एक बीघा योजना, राज्य सरकार ग्रामीण महिलाओं को आत्मनिर्भर बनने और मनरेगा के तहत रोजगार दिलाने में उन्हें सशक्त बनाएगी, ये भी सही है। देखिए आप लोग बोलोगे इतने सारे ये सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स हैं, बहुत सारे हैं, लेकिन ये जो यहाँ से दिए गए हैं ना, ये सारे इकोनॉमिक सर्वे से ही उठाए गए हैं। मतलब इकोनॉमिक सर्वे में जितने मेंशन किए गए थे उसी में से ही ये पेपर में डाले हुए थे 2021 के पेपर में। तो इसका सही आंसर क्या हुआ? नन ऑफ दीज, क्योंकि ये सारी की सारी करेक्ट हैं। नेक्स्ट है हमारा हिमाचल प्रदेश पहला स्टेट है जिन्होंने डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स को गवर्नेंस परफॉर्मेंस के लिए सेवन थीम्स पर शुरू किया है, बिल्कुल सही है। Idea of DGGI was obtained from Public Affairs Center Bengaluru when Himachal Pradesh was ranked first among 12 states on the Public Affair Index, ये भी बिल्कुल सही है। Government of Himachal Pradesh has decided that DGGI will be regular exercise of Department of Economics and Statistics, तो ये भी बिल्कुल सही है। Hamirpur district was awarded first prize on basis of DGGI 2019, तो ये गलत है क्योंकि हमीरपुर को नहीं मिला था, यहाँ पर बिलासपुर को मिला था। और ये जो सारे करंट अफेयर्स हैं, हाँ मैं आ, मतलब मेरे चैनल पर रेगुलर वीडियोस तो करंट अफेयर्स की नहीं डाली है, लेकिन जो भी डाले थे जनवरी ऑनवर्ड्स करंट अफेयर हिमाचल प्रदेश के, उसमें से ये करंट अफेयर्स हमने भी कवर किए हुए थे हमारे चैनल पर। तो इसका सही आंसर है यहाँ पर वन, टू एंड थ्री, फोर्थ वाली गलत है। नेक्स्ट है हमारा 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग जो एवरेज पॉपुलेशन पर ब्रांच है स्टेट में वो है 3129, ये सही है। Himachal Pradesh state cooperative bank limited की 217 ब्रांचेस है, गलत है क्योंकि 218 है यहाँ पर। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के हाईएस्ट नंबर है बैंक ब्रांचेस के 423, सही है। State Bank of India has been given the responsibility of lead bank of two district Chamba and Lahaul Spiti, ये भी बिल्कुल सही है। तो गलत कौन सी हो गई इसमें? सेकंड वाली स्टेटमेंट। आंसर देखते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है क्योंकि जो स्टेटमेंट्स नॉट करेक्ट थी वही चूज करनी है हमने। नेक्स्ट है NABARD Consultancy Services NABCONS was not involved in which of the following assignments during the financial year 2020-21। NABARD consultancy services जो है किस कार्य में शामिल नहीं थी? ये भी इकोनॉमिक सर्वे से उठाया गया है, बिल्कुल लाइनें उठा करके डाली हुई थी, तो इन सब में ये था, तो इसका करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाता है option number A, none of the above, क्योंकि ये सभी में ही यहाँ पर इन्वॉल्व था।
नेक्स्ट है which of the following are correct. 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग हिमाचल प्रदेश कंट्री में ऐसा पहला स्टेट है जहां पर 89.96 पॉपुलेशन रूरल एरियाज में रहती है, ये बिल्कुल सही है। Agriculture horticulture provide direct employment to about 70% of total workers of state, ये भी सही है। नेक्स्ट है about 15.72% of total GSDP comes from agriculture and its allied sector, ये गलत है क्योंकि लगभग 13.62% जीडीपी आता है, ठीक है। Out of total geographical area of state the area of operational holdings is about 29.44 lakh hectares. राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में से जोत का क्षेत्रफल 29.44 लाख हेक्टेयर्स है, ये भी गलत है क्योंकि इसका 9.44 लाख हेक्टेयर्स है ऑपरेशनल होल्डिंग्स का। ये कौन सी होल्डिंग्स का कितना परसेंट एरिया है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बहुत बार ये पूछा जाता है, चाहे एनटी का पेपर हो चाहे एचएस का पेपर हो, पूछा जाता है मार्जिनल होल्डिंग्स का क्या है, स्मॉल एंड मार्जिनल होल्डिंग्स का कितना परसेंट है, ये पूछा जाता है। तो आ, सही आंसर क्या हो गया, पहली फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट सही है तो वन एंड टू सही है, बाकी ये दोनों जो स्टेटमेंट है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपने इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स को चूज करना है। The state government has taken initiative towards good governance by setting up CM dashboard. CM dashboard बना करके सुशासन की दिशा में एक पहल की है, बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट। सेकंड है Bharat Net is an initiative of government of India to provide broadband services to municipalities, ये गलत है, म्यूनिसिपैलिटीज के लिए नहीं किया था, ये किया था इन्होंने ताकि जो ग्राम पंचायत से कंट्री को इनको ब्रॉडबैंड सर्विसेज मिल सके, स्पेशली रूरल एरियाज में। ओके, नेक्स्ट है Himswan was set up in the state under state e governance plan in 2010। राज्य ई गवर्नेंस योजना के तहत राज्य में 2010 में हिमस्वान की स्थापना की गई थी। ये भी गलत है, 2010 में नहीं की गई थी, ये 2008 में की गई थी। Government of Himachal Pradesh has set up state data centre in Delhi in 2020, ये बिल्कुल सही है। हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट ने स्टेट डेटा सेंटर को दिल्ली में 2020 में बनाया था। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर, करेक्ट स्टेटमेंट क्या हो जाती है हमारी, नहीं हमने तो यहाँ पर इनकरेक्ट को चूज करना है ना, तो इनकरेक्ट है हमारी टू एंड थ्री, आंसर हो गया B, two and three statements.
Switzerland के राजदूत डब्ल्यू पी ब्लेजर ने किस वर्ष एक साइन बोर्ड स्थापित कर खजियार को आधिकारिक तौर पर मिनी स्विट्जरलैंड का दर्जा दिया था? तो ये हमारा इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 7 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे को। स्विट्जरलैंड के जो राजदूत थे डब्ल्यू पी ब्लेजर, उनको यहाँ पर ये चीज लगी थी कि जो भौगोलिक स्थितियां यहाँ की काफी ज्यादा सिमिलर हैं स्विट्जरलैंड से, इसीलिए उन्होंने इसको मिनी, मिनी स्विट्जरलैंड का दर्जा दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपने मिलान करना है, आपको दो सूचियां दी गई है, एक में घाटी दी गई है और दूसरे में पर्वत श्रृंखला दी गई है कि किसमें से कौन सी यहाँ पर है। तो पहली हमारी क्यारादून वैली। अब बताइए मुझे क्यारादून वैली कहाँ पर है? तो ये है हमारी मारकंडा और धारती श्रृंखला में। सेकंड है हमारी बल घाटी, तो ये जो हमारी बल घाटी है ये है हमारी शिमला रिज, शिमला पर्वत श्रेणी और शिवालिक पहाड़ी में। नेक्स्ट आ गई कांगड़ा घाटी, तो ये जो कांगड़ा घाटी है हम लोगों की, ये है हमारी धौलाधार और शिवालिक श्रृंखला में। आगे आ गई बड़ा भंगाल घाटी, बड़ा भंगाल घाटी है हमारी धौलाधार और पीर पंजाल श्रृंखला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश के कुल भूभाग का सर्वाधिक 36% किस हिमालयी क्षेत्र का है? तो नीचे आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, इसका सही आंसर है यहाँ पर ट्रांस हिमालयी क्षेत्र। ट्रांस हिमालयी क्षेत्र में सबसे ज्यादा परसेंटेज है 36%। अब देखिए ये जो ट्रांस हिमालयन रीजन है ये यूरेशियन प्लेट के टकराने के कारण बना है, जैसे कि आप लोगों को पता ही है यूरेशियन प्लेट के टकराने से इसका निर्माण हुआ है। और इसके साथ साथ ये लद्दाख और हिमाचल प्रदेश में देश का सबसे ज्यादा उत्तरी क्षेत्र भी है। ठीक है, आप लोगों को पता ही होगा कि जो हिमालय है उसके चारों ओर तिब्बती पठार का विस्तार है। लेकिन अगर हम हिमालयन पर्वतमाला को देखें, जो मुख्य हिमालयन पर्वतमाला है वो इस तरह से है कि सबसे पहले है पीर पंजाल, जस्कर, लद्दाख, पूर्वी काराकोरम और उसके बाद आ जाती है हमारी महाभारत रेंज। अगला क्वेश्चन हमारा है, चोला और डोरा निम्नलिखित में से किस जनजाति का पारंपरिक परिधान है? तो जो चोला एंड डोरा है, नीचे आपको मॉडर्न ट्राइब्स दिए गए हैं हिमाचल प्रदेश के, इसमें से गद्दी कम्युनिटी का ये पारंपरिक परिधान है। गद्दी जो कम्युनिटी है वो आप लोगों को कहां पर देखने के लिए मिलेगी, या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि हिमाचल प्रदेश में जो गद्दी कम्युनिटी है वो लोग आपको ज्यादातर कहां पर देखने के लिए मिलते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे ज्यादा मिलते हैं आप लोगों को। अब देखिए हिमाचल प्रदेश की जो भी जनजातीय लोग हैं वो अपनी जो उनकी वेशभूषा होती है उसके ऊपर काफी ज्यादा गर्व महसूस करते हैं। ज्यादातर जो ये चीजें होती है ना हाथ से बुनी हुई होती हैं, बहुत ज्यादा लोकप्रिय भी हैं इसलिए ये, और अपने जो पारंपरिक और जातीय पोशाक है इन पह, इनको पहनने के यहाँ के लोग बहुत ज्यादा शौकीन हैं। आप लोगों ने देखा ही होगा कि जब ये गद्दी कम्युनिटी इन लोगों की शादी भी होती है तो तब ये और दिन पहने ना पहने, लेकिन जब इनकी शादी होती है तो उस समय ये अपने पारंपरिक परिधानों को जरूर पहनते हैं शादी वाले दिन, काफी गर्वान्वित महसूस करते हैं ये अपने परिधानों को लेकर के। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर जो क्वेश्चन है उसमें भी कुछ एक लिस्ट दी गई है ट्राइबल्स की ही। ट्राइब्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्राइब में से क्वेश्चंस हर एक पेपर में आप लोगों से जरूर जरूर पूछा जाता है। अब स्वांगला ट्राइब के बारे में डिटेल में हमने डिस्कस किया है हमारी एक वीडियो में जो अभी रिसेंटली अपलोड की गई थी चैनल पर, तो आप जाकर के देख सकते हो, जिसमें स्वांगला कम्युनिटी के बारे में सारे की सारी चीजें डिटेल में डिस्कस की गई हैं। अब देखिए यहाँ पर दिए गए हैं कुछ एक ट्राइब्स और साथ में दी गई हैं किस किस तरह की यहाँ पे शादियां होती हैं, राइट। तो अभी हम मिलाएंगे इनको किस में कौन सी शादी होती है। देखिए पहला जो है वो है स्वांगला। स्वांगला कम्युनिटी में डिफरेंट तरह की मैरिजेस होती है, जिसमें एक है रूसा ते ब्याह, रूसा ते ब्याह इनमें होता है, दूसरा कुआ ब्याह होता है यहाँ पर, रूसा ते ब्याह, कुआ ब्याह, ठीक है। अब नेक्स्ट वाली जो हमारी कम्युनिटी आ गई वो है गद्दी। गद्दियों में जो शादी होती है उसको कहा जाता है झंझरारा। क्या कहा जाता है? झंझरारा।
अब नेक्स्ट आ गई खाम्पा कम्युनिटी। खाम्पा कम्युनिटी में जो शादी होती है उसे कहते हैं फक्तुम या फंक्तुम। है क्या ये फक्तुम या फंक्तुम? जो झंझारा शादी है वो आपसी, आपसी जो सहमति है लोगों की उससे होती है। फक्तुम मैरिज का जो खाम्पा कम्युनिटी के लोग हैं ना, मैं इनमें जो शादियां होती हैं वो ऐसे तय करके ही होती है। तो यानी कि एक वार्ताकर्ता होता है, मिडिल मैन, जो दो परिवारों के बीच में शादियों को करवाता है, उसे ही फक्तुम या फंक्तुम कहा जाता है। नेक्स्ट आ गए पंगवाल्स। तो पंगवाल्स के बीच में जो शादी होती है उसे कहते हैं पिठ चक या छोरी। अगला जो क्वेश्चन है वो है वायु पुराण में से निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति महानंद पर्वत के वासी वर्णित है? तो इसका सही आंसर है हमारा किन्नौरा। ये जो किन्नौरा ट्राइब है ये किन्नौर जिले के रहने वाले हैं, किन्नर भी इन्हें कहा जाता है। और वायु पुराण में इन लोगों का, इन लोगों का, ये लोग वर्णित है वायु पुराण में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हिमाचल प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में से कितना भाग अनुसूचित क्षेत्र में आता है? तो इसका सही आंसर है हमारा तेईस हजार छह सौ पचपन वर्ग किलोमीटर ये अनुसूचित जाति के, अनुसूचित जाति के क्षेत्र में आता है। अब अगला क्वेश्चन हमारा है, हिमाचल प्रदेश में नागर शैली का प्राचीनतम उदाहरण निम्नलिखित में से किसमें है? तो इसका सही आंसर है हमारा मसरूर टेम्पल। जो मसरूर टेम्पल है हिमाचल प्रदेश का, इसमें ये, इसमें नागर शैली का प्राचीनतम उदाहरण है। और ये है कहाँ पर? कांगड़ा घाटी में है, ठीक है, ब्यास नदी पर है ये, ब्यास नदी के किनारे पर ये मंदिर है कांगड़ा घाटी में। इसमें जो मुख्य देवतीस हैं, देवता हैं, वो है शिव, शिव जी हैं, विष्णु हैं, ठीक। तो ये आठवीं शताब्दी में बनाया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा भी पूछ लिया जाता है कई बार कि कुछ एक मंदिर दिए गए होते हैं, ये कौन सी शताब्दी में बना था, कौन सी शताब्दी में बना हुआ था। तो बेसिकली ये आठवीं शताब्दी में बनाया गया था और नागर शैली का प्राचीनतम उदाहरण ये पेश करता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, किस शासक के शासनकाल से बसोली चित्रकला अपने प्रख्याति पर आई थी? मतलब सबसे ज्यादा ये कब मशहूर हुई थी, ठीक है। तो इसका सही आंसर हमारा यहाँ पर है राजा कृपाल पाल। राजा कृपाल के पाल, कृपाल पाल के समय पर जो बसोली पेंटिंग है वो सबसे ज्यादा प्रख्यात हुई थी, ठीक है। तो जो बसोली है वो बेसिकली जम्मू कश्मीर के कठुआ का एक कस्बा है, ठीक है। रावी नदी के दाएं किनारे पर है ये, और इसकी अगर ऊंचाई अगर हम बात करें कितने एल्टीट्यूड पे है, तो ये है अठारह सौ छिहत्तर फीट के एल्टीट्यूड पर। और ये अपने बसोली को जाना जाता था वैसे अपने जो शानदार महल है उनके लिए और लघु चित्रकला के लिए, लघु चित्रकला यानी कि मिनिएचर पेंटिंग्स के लिए इसको जाना जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय पार्क या अभ्यारण्य का जो कुल क्षेत्रफल है वो एक हजार एक सौ इकहत्तर वर्ग किलोमीटर है? तो इसमें सही आंसर है हमारा द ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय पार्क। इंपॉर्टेंट है ये भी पार्क, नेशनल पार्क तो ऑब्वियसली बातें इंपॉर्टेंट होते ही हैं। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कुल्लू में स्थित है। इसे जब स्थापित किया गया था 1984 में, और यहाँ पर इसका जो क्षेत्रफल है वो एक हजार एक सौ इकहत्तर किलो, स्क्वायर किलोमीटर है, राइट। और इसके साथ ही यहाँ पर बहुत सारी जो फ्लोरा और फौना की प्रजातियां भी पाई जाती है, जंगली जीव जंतुओं और पौधों की। इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर इन सबको बचाया यहाँ पर गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ गया, हिमाचल प्रदेश सरकार ने कन्या सशक्तिकरण एवं कल्याण बोर्ड का नाम बदल करके क्या रख दिया है यहाँ पर? तो इसका सही आंसर है हमारा हिमाचल प्रदेश गुड़िया बोर्ड। सी इसका करेक्ट आंसर है यहाँ पर, हिमाचल प्रदेश सक्षम गुड़िया बोर्ड। अगला जो क्वेश्चन हमारा है वो है, चंबा जिले में मिले प्रस्तर अभिलेख अधिकतर किस लिपि में पाए गए हैं? तो इसका सही आंसर है हमारा शारदा और टांकरी। शारदा और टांकरी में जो मैक्सिमम अभिलेख हैं चंबा जिले में जो पाए गए हैं वो शारदा और टांकरी में है। अगला क्वेश्चन हमारा है, संगौली की संधि में ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से किसने हस्ताक्षर किए थे? तो इसका सही आंसर है हमारा लेफ्टिनेंट कर्नल पेरिस ब्रैडशॉ। संगौली की संधि हुई कब थी? दो सितंबर 1815 को हुई थी। क्या किया था इसने? जो नेपाल की सीमा रेखा है उसकी स्थापना की थी। इसके बाद 2 मार्च 1916 को जो ईस्ट इंडिया कंपनी है और नेपाल के राजा हैं, जब उस समय एंग्लो नेपाली युद्ध हुआ था, इसके बाद इसकी पुष्टि भी यहाँ पर की गई थी। नेपाल की तरफ से जो हस्ताक्षर करता थे वो थे राजा गुरु गजराज मिश्रा थे और कंपनी की तरफ से जो हस्ताक्षर करता थे वो थे lieutenant colonel Paris Bradshaw. Next question हमारा आ गया, चंबा के लंजी सरो और राजनगर निम्नलिखित में से किसके विकास हेतु स्थापित केंद्र है? तो इसका सही आंसर है हमारा सी ऑलिव, यानी कि जिसे हम जैतून भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हिमाचल प्रदेश में उपलब्ध पन बिजली की कुल 27,436 मेगावाट क्षमता में से कुल कितने का दोहन कर लिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, 10,519 मेगावाट का दोहन कर दिया गया है। टोटल कितनी है पन बिजली की? 27,436 और जिसमें से 10,519 मेगावाट का दोहन कर लिया गया है, उसे हार्नेस कर लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हिमाचल प्रदेश में किस योजना के अंतर्गत गरीबी रेखा से नीचे रह रही 10 से 75 वर्ष की महिलाओं को उनकी अपंगता और मृत्यु पर लाभान्वित किया जा रहा है? इसका सही आंसर है यहाँ पर मातृशक्ति बीमा योजना। मातृशक्ति बीमा योजना को लॉन्च किया गया था 25 सितंबर 2000 को और इसमें ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाली जो सारी महिलाएं हैं गरीबी रेखा से नीचे जो रहती हैं उन सबको इंक्लूड किया गया था और उनकी जो आयु सीमा थी वो थी 10 साल से लेकर के 75 साल तक की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर आ जाता है, निम्न में से किसको राज्य सरकार ने हिमाचल प्रदेश सार्वजनिक सेवा गारंटी अधिनियम 2011 के अंतर्गत एक सार्वजनिक सेवा घोषित किया है? तो इसका सही आंसर है हमारे यहाँ पर मिट्टी की जांच कार्यक्रम को एक सार्वजनिक सेवा घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा मैच करने का ही है, दो चीजें दी गई है आपको यहाँ पे, इनको अपने मैच, मैच करना है। सबसे पहले है गेटी थिएटर, तो गेटी थिएटर को हेनरी इरविन ने बनाया था, तो इसका सही आंसर है यहाँ पर हेनरी इरविन। नेक्स्ट आ गया हमारा कालका शिमला रेलवे। कालका शिमला रेलवे को एम एस हैरिंगटन के साथ, ये है एम एस हैरिंगटन के साथ संबंधित है। नेक्स्ट आ गया सत्यकाम, ये है रिलेटेड हमारा सैमुअल इवान स्ट्रोक के साथ। अगला आ गया ओल्ड शिमला बैंक, तो ये मेसर्स बैरेट एंड कॉर्पोरेशन के साथ संबंधित है।
नेक्स्ट है हमारा black nude, sitting nude and young girls are some of the famous work of which artist. तो इसमें सही आंसर है हमारे यहाँ पर अमृता शेरगिल। अमृता शेरगिल की ये सारी पेंटिंग्स हैं। अमृता शेरगिल एक हंगेरियन इंडियन पेंटर हैं। 19 वर्ष की उम्र में उनको ऑयल पेंटिंग यंग गर्ल्स के लिए पहचान मिली थी 1932 में। जब ये 19 साल की थी ना 1932 में, तब इन्होंने एक ऑयल पेंटिंग बनाई थी यंग गर्ल, इसके लिए इन्हें, इन्हें पहचान।